असलाम वारेकुम प्यारे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हजरत रजी अल्लाह अन्हों ने इर्शाद फर्माया इन तीन घरों में अपनी बेटी का रिष्टा मत करना वरना आपकी बेटी की जिंदगी बरबाद हो जाएगी इन तीन घरों में रिष् करने से हमेशा अपने आपको बचाना तो आईए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों एक रोज हजरत अली रजी अल्लाह अन्हों अपनी बारगाह में मौझूद थे एक मालदार शक्स आया वो बहुत परेशान था उसके चेहरे पर परेशानी नजर आ रही थी उ उस शक्स ने हजरत अली रजी अल्लाह अन्हों की बारगाह में अर्ज किया ए अमीर अल्मौमिनीन में बहुत परेशान हूं क्या आप मेरी परेशानी को दूर फरमा सकते हैं तो हजरत रजी अल्लाह अन्हों ने फरमाया क्या मसला है इसी कुन सी बात है जो तुमें परेश करना चाहता हूं लेकिन डर जाता हूं के कहीं मेरी बेटी दुख तकलीफ और परेशानियों में नामुब्दला हो जाए मेरी बीवी और में सला मश्वरा करके आपके पास आपकी खिद्मत में हाजिर हुए हैं मुझे कोई ऐसा घराना बताईए जहां पर मेरी बेटी का घर आबाद हो जाए और मेरी बेटी हमेशा हमेशा के लिए खुश रहे और हम अपनी प्यारी बेटी का घर बस्ता देख कर हमेशा खुश रहें उस मालदार की हर बात में वजन तो था इसलिए हजरत अली रजियल्लाह उताला अन्हों ने फरमाया ए शक्स अपनी बेटी का रि इनत महसूस होगा हजरत अली ने मजीद फरमाया बाप के घर में बेटी तो परी होती है रानी होती है और बाप इसी के लिए तो फिक्रमंद होता है जब बेटियां बाप के घर में जवान हो जाती हैं बाप को अपने घर की चार दीवारी छोटी लगने लगती हैं ताकि ब उचे मकाम वाले घर खुश कर सकते हैं। इसलिए जब भी अपनी प्यारी बेटी का रिश्टा करने लगो तो सिर्फ तीन चीजों का खयाल लखना। आपकी बेटी का घर आबाद हो जाएगा। और आपकी बेटी बहुत खुश रहेगी। तो मालदार शख्स ने अर्ज किया ए अमीरुलमॉमिनीन वो कौन सी तीन चीजे हैं और कौन से अमल हैं जिन पर अमल करके हम अपनी बेटी का रिश्टा करें। हजरत अली र. अन्हों ने फरमाया ए शक्ष याद रखना अपनी बेटी का रिश्टा उस घर में ना करना। जिस घर में औरते फैसले करती हों औ और मर्द उसके फैसले पर अमल करते हों। अपनी बेटी का रिश्टा कभी भी ऐसे घर में ना करना। वरना तुम्हारी बेटी का घर बसने से पहले ही उजड जाएगा। आपकी बेटी की दुनिया बरबाद हो जाएगी। प्यारे दोस्तों कितनी गहरी बात है आप इसको ना घर वालों से प्यार मिलता है ना माईके वालों से प्यार मिलता है। वो अपने माईके वालों पर खुद को बोज समझने लगती है। एसा होता हुए आप लोग देखते भी होंगे। भाईयों ने भी बहनों को बोज करार दिया है। एसे कई घर होंगे जिनको आ ही रात को राहत की नीद आती है वो माबाप को देखती है तो इसी फिकर में रहती है मेरी वज़ा से मेरा माय का यानी माबाप भाई बहन पूरा घर परेशान है और वो घुट-घुट कर मरना शुरू हो जाती है आखिरकार ठक हार कर या तो अपने शोहर को अपना लेती है और शोहर के जुल्मों सितम को उसके तानों को गहना बना कर पहन लेती है या फिर अपनी जिन्दगी से रूट कर बीमार पड़ जाती है तो प्यारे दोस्तों हजरत अली रजियल्लाह अन्हु ने आगे फरमाया ऐ मालदार शक्स उस घर में अपनी ब अन्हु फरमाते हैं ए शक्स कभी भी अपनी बेटी का रिष्टा उस घर में भी कभी मत करना जहां औरतों की इज़त ना की जाती हो जहां सिर्फ मर्द ही हुक्मरानी करता हो वहां अपनी बेटी का रिष्टा ना करना वरना तुम्हारी बेटी का घर बसने से पहले ही उज प्यारे दोस्तों आपने अपने इर्दगिर्द कहीं न कहीं जरूर देखा होगा कि ऐसे घर भी हैं जहां औरतों को अपनी जूती की नौक पर रखते हैं हालाकि अला कि अलनला के महभूब और हमारे प्यारे नबी खसरता मुहम्मन मुस्तिफा स्दों आपनी बीवियों को वेसा ही खिलाओ जेसा तुम पहनो वेसा ही अपनी बीवियों को भी पहनाओ लेकिन ऐसे घर भी हैं जो खुद को अवल समझते हैं और ऐसे शक्स भी हैं जो अपनी बीवी पर जुल्मों सितम करके और कहते हैं हमने अपनी पिरादरी में अपना नाम उचा कर लिया है हाला कि वो अपना नुकसान कर रहे हैं और अपने लिए अजाब का गढधा खोद रह हैं शरियत की राह पर चलाता रहे जो अपनी बीवी के अखराजात में कंजूसी ना करे जो शक्स अपनी बीवी के हुकूक अदा करने में किसी किसम की भी गफलत और कोता ही ना करे जो अपनी बीवी का इस तरह होकर रहे कि किसी अजनबी औरत पर निगह ना डाले जो अप इसी किस्म की जियादती ना करें जो अपनी बीवी की हुबियों पर नजर रखें और मामूली सी गलतियों को नजर अंदाज करें और जो अपनी बीवी की मुसीबतों बीमारी और रंजो गम में तीमारदारी वफादारी का सबूत दें और जो अपनी बीवी को परदे में की देता रहे जो अपनी बीवी पर इस तरहा कंट्रोल करें कि वो किसी बुराई की तरफ रुख भी ना कर सके हजरत अली रजियल्लाह अन्हों ने फरमाया ऐ शक्स अपनी बेटी का रिष्टा उस घर में भी मत करना जहां उनके कुनबा यानि उनके खानदान में तलाक बहु क्यों ना हो अपनी बेटी का रिष्टा इस खानदान में इस घर में कभी ना करना जहां ओरतों को तलाक देने का रिवाज बहुत ज्यादा हो हैलांकि ऐसे लोग अल्लह ताला की पकड़ में आते हैं अल्लह ताला का इर्शादी मुबारक है तलाक देना बदतरीन अमल है क् की ये अमल शेतान को बहुत पसंद है अल्लह ताला तलाक के लफज पर और तलाक देने वाले पर घजब नाजिल करता है प्यारे दोस्तों आप खुद सोचिए जिस अमल पर परवर्दिगार आलम नाराज होता है वो इनसान इस दुनिया में जलील औ खौर होगा और आखिर भी रुस्वा होगा बलकि समझो वो बरबाद हो गया इसी लिए हजरत रजी लाह ताला अन्हों ने उस शक्स को ये फरमाया कि इन तीन चीजों पर अमल करो और अपनी बेटी का रिष्टा एसे घर में मत करो जहां तलाक बहुत ज्यादा होती हो ये सुन्नत है आपकी और आपको भी दौाए देगी तो वो मालदार शक्स जो आया हुआ था मायूस होकर आया था लेकिन हजरत अली रजी लाह ताला अन्हों ने उस शक्स के जहन के सारे फितूर खत्म कर दिये सारे सवाल उसके खत्म कर दिये और हमें भी ये समझा दिया कि अपनी बेटी के लि अपने आपको वीडियो के शुरुआत में बताए इन घरों में अपनी बेटीों का रिष्टा ना करें एसे कौन से तीन घर हैं कमेंट बोक्स में जरूर उसका जवाब दीजिए देखते हैं कितने लोगों को इसका जवाब पता है प्यारे दोस्तों ये वीडियो आप जादा शेयर कीजिए ताके ये वीडियो और लोगों के पास भी पहुंच जाए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए असलाम वालेकुम